Good evening everyone. Audio का बता दीजिएगा, ऑडियो क्लियर है? ऑडियो का इन्फॉर्म कर दीजिए, ऑडियो क्लियर है? चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज के सेशन में हम मलेच्छास और पालास के बारे में पढ़ेंगे। हम लोग ऑलरेडी एक डायनेस्टी को कवर कर चुके हैं, बाकी बची हुई डायनेस्टी को हमने आज कवर करना है। लास्ट वाले सेशंस में कोई डाउट, कोई Query है प्लीज पूछ लीजिए। या Query नहीं होने पे इन्फॉर्म कर दीजिए। और अगर डाउट रह जाते हैं, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से वाया डिफरेंट सोर्सेज अपने डाउट्स एंड क्वेरीज पूछते हैं, अगर आप में से ऐसा लग रहा है आपको कि किसी पर्टिकुलर डाउट के बाद ही पूछेंगे तो वेट मत करिए। कोई भी डाउट हो, चाहे वो छोटा डाउट हो चाहे वो बड़ा डाउट हो, आप तुरंत पूछ के उस डाउट को खत्म करिए। और अगर आपका कोई नोन या आप ज्वाइन करना चाहते हो पेड कोर्स, तो ये मेरा नंबर है स्क्रीन पे, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं double nine double one six seven five double three zero. Twelfth Feb के बाद ये डिस्काउंट जो मिल रहा है फोर्टी परसेंट डिस्काउंट, वो खत्म हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। हम लोग ऑलरेडी कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट समझ चुके हैं, वहीं से आगे कैरी करेंगे। कुछ सवाल के जवाब देने की कोशिश करिए, बताइए ये सिंपल से सवाल का जवाब क्या होगा। Who was the founder of Varman dynasty of Assam? ये आपका पीवाईक्यू है। ये सवाल इसलिए पूछा गया ताकि आपका जल्दी से थोड़ा सा शॉर्ट रिकैप हो जाए, शॉर्ट रिवीजन हो जाए। फाउंडर कौन है जी वर्मन डायनेस्टी ऑफ असम के? समुद्र वर्मन, भास्कर वर्मन, पुष्य वर्मन या महेंद्र वर्मन? तो आंसर इसका क्या है? Pushya Varman is the correct answer. जी हाँ, correct answer is option number C, Pushya Varman. अगर मैं यही सवाल में ऑप्शंस आप लोगों के लिए चेंज कर दूं, ये क्वेश्चन को इस तरीके से बता लिखा जाए कि who was the king या name the king who successfully performed Ashwamedha Yagya. वो कौन से ऐसे राजा थे जिन्होंने सक्सेसफुली अश्वमेध यज्ञ परफॉर्म किया था?
ऑप्शन आपके सेम ही है, बताइए आंसर क्या होगा। अगर मैं क्वेश्चन के लैंग्वेज को चेंज कर दूं तो, तो ऑप्शन क्या है, फिर आपका आंसर हो जाएगा option number D Mahendra Varman. ठीक है जी। एक सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि निदानपुर या दूबी कॉपर ग्रांट, निदानपुर या कॉपर दूबी ग्रांट किसके साथ एसोसिएटेड है? ऑप्शन अगेन सेम है। तीसरा क्वेश्चन, निदानपुर या दूबी ये किसके साथ एसोसिएटेड है, जो कि इंपॉर्टेंट सोर्सेज है जिनके थ्रू हमको इंफॉर्मेशन मिलती है इस पूरी डायनेस्टी के बारे में, Nidanpur and Dubi grants. Then answer हो जाएगा option number B Bhaskar Varman. जी वेल डन आप सब लोगों को, यानी ये सारी चीजें क्लियर हो चुकी हैं। एक और क्वेश्चन है जो पीवाईक्यू में आया हुआ है, बता दीजिए जी। भास्कर वर्मन करेक्ट आंसर था पिछले क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि यून सांग ने किस राजा के बारे में लिखा है? भास्कर वर्मन, स्थिता वर्मन, कल्याण वर्मन, नारायण वर्मन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A Bhaskar Varman, क्योंकि भास्कर वर्मन किसके कॉन्टेम्प्ररी थे? यून सांग के कॉन्टेम्प्ररी थे। यून सांग के साथ साथ हर्षवर्धना के भी कॉन्टेम्प्ररी थे। एक चीज याद रखिएगा, दो बाहर के चाइनीज स्कॉलर्स आए। मैंने अभी तक आपको एक ही स्कॉलर्स का नाम बताया, दूसरे स्कॉलर का नाम भी याद रखिएगा। तो एक तो यून सांग है और दूसरा आए हैं उनके कुछ टाइम बाद जिनका नाम था वांग जुआंस। तो दूसरे स्कॉलर का नाम याद रखिएगा, नाम क्या है जी? वांग युआंस। कई बार हो सकता है कि इनके बारे में पूछ लिया जाए, वांग जुआंस नाम के एक और स्कॉलर बाद में आएंगे। ये नोट्स में मैंने सारी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराई, क्योंकि हर्षवर्धन के नोट्स या हर्षवर्धन की जो स्टेटमेंट्स है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमने डिटेल में बात की है। तो दो चाइनीज स्कॉलर्स आए हैं, एक है यून सांग और एक है वांग।
ये आपके नोट्स में मैंने सारी डिटेल मेंशन कर दिया, वो अपलोड हो जाएंगे आज, इतने सारे पोर्शंस के जितने भी नोट्स हैं। अब जिन लोगों को ये सारे चीजें क्लियर थी, जिसको इनमें कोई भी डाउट नहीं हुआ, प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिए, फिर हम आगे आज के टॉपिक को समझते हैं। मैं इसीलिए ये सारे क्वेश्चंस आपसे पूछते जा रहा हूं ताकि आपका ऑन the spot revision भी होता जाए। चलिए आज के मेन सेशन पे मूव करते हैं। Good evening everyone. We were discussing dynasties of Kamrup. हम लोगों ने वर्मन डायनेस्टी के बारे में बात कर ली थी। हमने शुरुआत की थी पुष्य वर्मन से और खत्म किया था भास्कर वर्मन पे। मैंने आपको ये भी बताया था कि कैसे महेंद्र वर्मन ने अश्वमेध यज्ञ किया था। एक सवाल आपसे ये भी पूछा जा सकता है, अगर नए टाइप का या थोड़े टफ टाइप का सवाल पूछा जाए तो वो रिगार्डिंग the daughter पूछा जा सकता है कि वो कौन से राजा की डॉटर थी जिनकी शादी कश्मीर के महाराज से की गई थी, या फिर उस डॉटर का नाम क्या था। तो इस तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं। ये जो न्यू टाइप के या डिफरेंट टाइप का थोड़ा अगर सवाल बनाने की कोशिश की जाए तो राजा का नाम याद रखिएगा, राजा का नाम है बालावर्मन, और बालावर्मन राजा की डॉटर है अमृत प्रभा। तो राजा क्या है? बालावर्मन, और डॉटर का नाम है अमृत प्रभा। ये याद रखिएगा कि बालावर्मन नाम के राजा की डॉटर हुई अमृत प्रभा, जिनकी शादी कश्मीर के राजकुमार से की गई थी, जिनका नाम था मेघवर्मना। तो ये सारे पॉसिबल डिफरेंट टाइप के सवाल बन सकते हैं। फाउंडर से रिलेटेड सवाल पूछा जा सकता है, लास्ट राजा से रिलेटेड सवाल पूछा जा सकता है, वो कौन से राजा जिसने अश्वमेध यज्ञ किया ये पूछा जा सकता है, कैपिटल पूछी जा सकती है, कौन किसका कॉन्टेम्प्ररी है ये पूछा जा सकता है, भास्कर वर्मन किसके कॉन्टेम्प्ररी है, ह्यून सांग के और हर्षवर्धन के। तो चलिए अब मलेच्छास के बारे में बात करते हैं। मलेच्छा डायनेस्टी के टाइम पीरियड में उनकी कैपिटल हरूपेश्वर में शिफ्ट कर दी गई थी। हरूपेश्वर का है आज की डेट में अगर आप तेजपुर डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे असम में, तो वहां पे ये हुआ करती थी कैपिटल जिसका नाम था हरूपेश्वर। तो एक सवाल आपका ये भी बन सकता है कि इस पर्टिकुलर डायनेस्टी की कैपिटल क्या थी। इस पूरी डायनेस्टी में 21 रूलर्स हुए।
और ये भी अपनी लीनिएज को क्लेम करते हैं कि हम भी उसी परिवार से बिलोंग करते हैं जिससे नरकासुर बिलोंग किया करते थे। ये इनका कोई लेना देना नहीं है प्रीवियस डायनेस्टी वर्मन डायनेस्टी के साथ। इसीलिए मैंने बताया था कि शायद वर्मन डायनेस्टी बाहर से आई थी जिन्होंने रूल करना स्टार्ट किया था। और इनके बाद आएगी पाला डायनेस्टी। ये है राजाओं की लिस्ट। सल स्तंभ पहले राजा है, आखिरी राजा त्याग सिम्हा है। दो नाम याद रखिएगा। पहले राजा का नाम है सल स्तंभ और लास्ट राजा का नाम है त्याग सिम्हा। इन्हीं के बीच में ये सारी डायनेस्टी का जो टाइम पीरियड है वो यहीं पे देखने को मिलेगा। पहले राजा सल स्तंभ का मतलब ही है पिलर ऑफ सॉल्ट्री, जो साल का पेड़ होता है उसका पिलर। तो अगर मैं लिटरल मीनिंग की तरफ जाऊं तो इस शब्द का मतलब ही है कि पिलर ऑफ सॉल्ट्री। इन्होंने कैपिटल शिफ्ट की थी हरूपेश्वर में, जैसा मैंने बताया, और आखिरी राजा इस डायनेस्टी के त्याग सिम्हा हुआ, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। आगे आने वाले एक राजा हैं जो फ्यूचर में आएंगे जिनका नाम है रतनपाल, वो पाला डायनेस्टी से आएंगे। उन्होंने इनका मेंशन किया है अपने सोर्सेज में। उनका एक सोर्स है जिसका नाम है बारगांव इंस्क्रिप्शन। उस सोर्स में इन्होंने मलेच्छ आदिनाथ बोला गया है। तो ये बस एक, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है कि किन्होंने इनके बारे में इंफॉर्मेशन दी है। राजा का नाम है रतनपाल और उन्होंने बोला है मलेच्छ Adinath. Is it clear और नॉट, पहले ये बता दीजिए फिर मैं आगे मूव करता हूं। Is it clear और नॉट? इतने पोर्शन में कोई डाउट, कोई Query प्लीज बता दीजिए। तो यहां से तीन से चार इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो आपको समझने पड़ेंगे। पहला फैक्ट, इनके नाम का मतलब है पिलर ऑफ सॉल्ट्री।
दूसरा ये भी नरकासुर से अपनी लीनिएज को क्लेम करते। इनके बारे में रतनपाल ने लिखा है, जो आगे आने वाले राजा है, मलेच्छ आदिनाथ नाम से इनको मेंशन किया गया और इन्होंने ही कैपिटल को चेंज किया था हरूपेश्वर पे। हरूपेश्वर के अलग अलग नाम है, यानी गंगाधरी शक्तिमान है, ये आपको याद रखना है। हरूपेश्वर को हतकेश्वर भी बोला गया या हेतु का सुलिन भी बोला गया, एक ही शहर के नाम है, डिफरेंट डिफरेंट नाम, तो एक ही जगह के मल्टीपल नाम। देन आते इस डायनेस्टी के सबसे ज्यादा फेमस राजा के बारे में, जिसका नाम है हर्षवर्मन। तो ये आपको जो टाइम पीरियड दिख रहा है फ्रॉम 725 से लेके 745, और जो ये राजा दिख रहे हैं he is the most important king. तो founder, most important king and the last king. अब देखिए राजा पावरफुल बनने के दो तीन तरीके होते हैं। एक तरीका यह है कि आप खुद जाके सारे एरिया को ऑक्यूपाई करें। दूसरा तरीका यह भी है कि आप मैट्रिमोनियल अलायंस कर लीजिए। मैट्रिमोनियल अलायंस यानी किसी दूसरे पावरफुल राजा के साथ शादी कर लीजिए। पर दूसरे पावरफुल राजा के यहाँ शादी करने के लिए भी आपको थोड़ा पावरफुल तो होना पड़ेगा, क्योंकि कोई अपनी डॉटर को ऐसे ही नहीं दे देगा शादी में। जैसे आज की डेट में नहीं बोला जाता कि नौकरी होगी तो वाइफ मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी। अच्छा पैसा कमाओगे तो ठीक ठाक अच्छा वाइफ मिलेगा, या वाइसा वर्सा पार्टनर के लिए आप कह सकते हैं। तो उस टाइम पीरियड में भी एक तरीका यह है कि आप मैट्रिमोनियल अलायंस कर लीजिए। तो इस राजा की जो डॉटर थी उनका नाम था राज्यमती, और राज्यमती की शादी इन्होंने नेपाल के राजा जयदेव सेकंड से की। हमने पढ़ा वर्मन डायनेस्टी के राजा ने कश्मीर के साथ अलायंस किया था, उससे उनको फायदा भी मिला होगा। वैसे ही इन्होंने जय जयदेव नाम के राजा हैं जो कि नेपाल के राजा हैं, उनके साथ अपनी डॉटर की शादी की है और ये उनके संबंधी बन गए, रिश्तेदार बन गए हैं। इसीलिए जब जयदेव टू अपने सोर्सेस लिखवा रहे, अपने एपिग्राफ लिखवा रहे जिसका नाम है पशुपति एपिग्राफ, तो उस पशुपति एपिग्राफ में अपने संबंधी का नाम भी लिखा हुआ है।
यानी अपने father in law father in law का नाम लिखा हुआ है और लिखा है श्री हर्षदेव, और उनको बताया गया ये गौद्रा ददी कलिंगा कोसलपति हैं। यानी इतना बड़ा टाइटल देने का मतलब है कि इनके कंट्रोल में बहुत सारा इलाका आता था। गौड़ वाला इलाका यानी बंगाल वाला इलाका आता था, कलिंग वाला इलाका आता था और कोसलपति वाला इलाका आता था। यानी ये इतने बड़े टाइटल देने का मतलब ही है कि वो अपने फादर इन लॉ को बता रहे कि he is mighty, he is very powerful, he is controlling a huge portion of land. ठीक है जी, तो टाइटल क्या है? गौड़ा ददी कलिंगा कोसलपति, ये तीनों जगहों के नाम है। और जो जयदेव के साथ, जयदेव टू के साथ अगर आपकी रिश्तेदारी हुई है तो पावर बढ़ गई है। टू प्लस टू फोर होता है, एक राजा के साथ दूसरे राजा मिल गए हैं, पावर बढ़ जाएगी। और ऐसा लगता है कि कलिंगा और कोसला वाले इलाके को कब्जा करने के बाद, गौड़ वाले इलाके को कब्जा करने के बाद हर्षदेव को लगा, हर्षवर्मन को लगा कि स्काई is the limit, मुझे और एरिया कवर करना चाहिए। तो in order to find more area for himself वो साउथ के इलाके में चले गए और वहां पे इनका सामना हुआ चालुक्य डायनेस्टी के राजा कीर्तिवर्मन टू से। ठीक है, उसके अलावा ये जो लड़ाई है, ये लड़ाई का मेंशन साउथ के सोर्सेज में मिलता है, यानी कहीं ना कहीं इस बात में रियलिटी होने के चांसेस है, क्योंकि इनके बारे में ये खुद नहीं बता रहे, इनके बारे में खुद नहीं बता रहे, रादर देन दूसरी डायनेस्टी के राजा अपने सोर्सेज में मेंशन कर रहे। तो अगर कोई दूसरी डायनेस्टी का राजा मेंशन कर रहे तो बहुत हद तक चांसेस है कि वो इंफॉर्मेशन शायद ट्रू रही होगी, क्योंकि आप खुद के बारे में तारीफ कर सकते हैं लेकिन कोई दूसरा पावरफुल राजा आपकी तारीफ क्यों करेगा। तो इनके बारे में ये कि ये लड़ने चले गए थे, ये इंफॉर्मेशन दे रहे हैं राष्ट्रकूट डायनेस्टी के राजा दंती दुर्ग। सो इसको इस तरीके से समझिए कि ये बोला गया कि इनके चालुक्य के राजा कीर्तिवर्मन के साथ लड़ाई हुई थी और हर्षदेव की लड़ाई हुई और इसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन ना ये दे रहे हैं ना ये दे रहे हैं, तीसरे राजा दे रहे हैं जिनका नाम है दंती दुर्ग, जो कि राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के फाउंडर भी बोले जाते हैं। और उन्होंने अपने सोर्स में दिया जिसका नाम है समनगढ़ एपिग्राफ।
ठीक है जी। तो कोई तीसरा लिख रहा है यानी वो आपकी लड़ाई के बारे में जानता है और इसके होने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो काफी ज्यादा पावरफुल हो गया था कमरूप इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में। आप सोचिए किस एरिया में जाके लड़ाई लड़ी जा रही है। लगभग आधा नॉर्थ इंडिया पे कंट्रोल हुआ करता था कमरूप का, सादिया से लेके अयोध्या, हिमालय, बे ऑफ बंगाल, गंजाम, काफी बड़ा स्ट्रेच था जो कमरूप के कंट्रोल में था। पर फाइनली हर्षदेव को यशोवर्मन नाम के राजा हटाते हैं और उसके बाद मलेच्छास का डाउनफॉल देखने को मिलता है। ये हर्षवर्मन या हर्षदेव, इसमें कोई डाउट है या Query है प्लीज पूछ लीजिए। ये इस डायनेस्टी के सबसे इंपॉर्टेंट राजा हैं। जैसे आपको भास्कर वर्मन के बारे में सारी डिटेल्स याद हो चुकी हैं, उसी तरीके से हमको हर्षदेव या हर्षवर्मन के बारे में भी सारी डिटेल्स याद रखनी है। तो फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, नेपाल के राजा जयदेव टू के साथ इन्होंने अपनी डॉटर राज्यमती की शादी करवाई और उस शादी से, उस मैट्रिमोनियल अलायंस से इसको काफी ज्यादा फायदा भी हुआ है। इन्होंने कलिंगा का इलाका कंट्रोल किया है, कोसल का, गौड़ वाला यानी बंगाल का इलाका कंट्रोल किया। और एक्सपेंड करना है तो आप और एक्सपेंड करना चाहेंगे और एक्सप्लोर करना चाहेंगे तो साउथ के इलाके में चालुक्य डायनेस्टी के राजा कीर्तिवर्मन टू से इनकी लड़ाई हुई। एक टाइम था ये काफी सारा इलाका कंट्रोल में था कमरूप डायनेस्टी के, कमरूप किंगडम के, मलेच्छा डायनेस्टी के, सादिया से लेके अयोध्या तक, हिमालय से लेके बे ऑफ बंगाल तक और गंजम तक काफी सारा इलाका इनके कंट्रोल में था। पर फाइनली हर्षदेव को यशोवर्मन हटाते हैं, उसके बाद अगले जो राजा आते हैं वो उतने पावरफुल नहीं होते। आपको बस यहाँ पे दो तीन राजाओं के नाम और जानने, पर मेजर चंक जो मेजर सवाल पूछे जाएंगे वो इसी पोर्शन से पूछे जाएंगे। इसके बाद कुछ टाइम बाद एक और राजा आते हैं जिनका नाम है हरजारा वर्मन। ये हरजारा वर्मन उतने ज्यादा पावरफुल तो नहीं है, पर फिर भी इनका कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है, इसलिए इनके बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। इनका इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है इनके लिखे हुए इंस्क्रिप्शन। इन्होंने हयून थाल ग्रांट इशू किया था और तेजपुर रॉक एपिग्राफ इन्होंने इशू किया। ये दोनों इंपॉर्टेंट सोर्स है रिगार्डिंग मलेच्छास। जो मलेच्छाओं के राजा के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं वो इंफॉर्मेशन का इंपॉर्टेंट सोर्स है जी। राजा का नाम क्या है? हरजा वर्मन। वो थे हर्षवर्मन और ये है हरजा वर्मन।
इन्होंने बहुत बड़े बड़े टाइटल लिए अपने आप को महान बताने के लिए। टाइटल देखिए, महाराजा धीराज परमेश्वर परम भाट्रक, इतना बड़ा टाइटल लिया है। तो टोटल अगर कोई इनको इनका दरबारी बुलाता होगा, तो इनका सोल्जर इनको बुलाता होगा, तो इस तरीके से बुलाता होगा कि महाराजा धीराज परमेश्वर परम भाट्रक हर्जावर्मन पधार रहे। तो ये टाइटल है जी, महाराजा धीराज परमेश्वर परम भाट्रक। और यही सवाल पूछा जाएगा, आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे, चार राजाओं के नाम दे दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि वो कौन से राजा है जिनको ये टाइटल दिया गया है, महाराजा धीराज परमेश्वर परम भाट्रक। ये Devapala of Pala dynasty, Gaur dynasty के कॉन्टेम्प्ररी थे और उनके साथ इनकी लड़ाई भी थी। इन्होंने अपनी कैपिटल में मंदिर बनवाए, इसके लिए हेतुका सुलिन यानी जो लोकल डीटी है उसके लिए मंदिर बनवाए हैं। और जो टेम्पल इन्होंने बनवाए थे उनका थोड़ा सा रुइंड स्ट्रक्चर आपको देखने को भी मिलता है, ठीक है जी। तो हर्षवर्मन का कंट्रीब्यूशन रादर देन लड़ाई के आर्ट एंड आर्किटेक्चर में ज्यादा इनका कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि ये टेम्पल बनवा रहे हैं और वो टेम्पल के रुइंस थोड़े बहुत आपको उनके पत्थर, चट्टाने, थोड़ा पुराना बिल्डिंग टाइप का कुछ ना कुछ स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। इन्होंने एक टैंक भी बनवाया था जिसका नाम था हरजारा पुखरी, तो इनके नाम से ही एसोसिएटेड है हरजारा पुखरी। तो इनके बारे में मैं फिर से रिपीट कर देता हूं। पहला पॉइंट कि इनके दो इंपॉर्टेंट सोर्स है, हयुनथाल ग्रांट और तेजपुर रॉक ग्रांट। इन्होंने बहुत बड़ा टाइटल है जिसका नाम है महाराजा धीराज परमेश्वर परम भाट्रक। और इस टाइम पीरियड तक थोड़ा इनकी पावर वीक हो चुकी है मलेच्छास की, तो बंगाल के इलाके में देवपाल नाम के राजा आ चुके हैं, तो वो देवपाल यहाँ पे रूल करते हैं और उसके जस्ट पैरेलली कमरूप पे रूल करते हैं हर्षवर्मन। और दोनों के बीच में लड़ाई होना बड़ा ऑब्वियस है, उतना ही ऑब्वियस है जितना सिबलिंग्स के बीच में लड़ाई होती है। उसके साथ साथ इन्होंने लोकल डीटी जो है हेतुका सुलिन, उनके लिए टेम्पल बनवाए हैं, उनके लिए बहुत सारे अलग अलग स्ट्रक्चर बनवाए हैं। Last but not the least, इन्होंने एक बड़ा टैंक भी बनवाया जिसका नाम था हरजारा पुखरी।
इतना क्लियर है जी? यस और नो बता दीजिए। एपी जी, दोके जी, इज इट क्लियर और नॉट? मैं इसीलिए बार बार अभी दो बार रिपीट करते जा रहा हूं कि इनकेस कोई डाउट हो तो अभी खत्म हो जाए और एक बार आप रिवीजन करें तो उसके बाद चाहे कोई भी एग्जामिनर किसी भी टाइप का सवाल पूछ ले, आपको इस पोर्शन में कभी कोई दिक्कत ना हो। You will be hundred percent confident. चलिए आगे मूव करते हैं। देखिए उसके बाद दो तीन राजा और हैं, जैसे कि वन मल्ला वर्मन देव, जयमल, बालवर्मन थर्ड और त्याग सिम्हा जो कि आखिरी राजा है। ठीक है, जैसे वनम वन मल्ला वर्मन देव ने कुछ ज्यादा कोई कंट्रीब्यूट तो नहीं किया है, पर बंगाल के इलाके में थोड़ा सा एरिया रीऑक्यूपाई किया है। ठीक है जी। जैसे जयमल बाद में आए हैं, जयमल नाम के राजा, इनको कोई बहुत खतरनाक बीमारी हो गई थी, इनको वीरबाहु भी बोला जाता है, क्योंकि इतनी खतरनाक बीमारी हो गई थी, फैटल बीमारी हो गई थी, तो इनका एडमिनिस्ट्रेशन में ज्यादा ध्यान बचा नहीं था। इनको लगा था कि ये लाइफ में जीने का कोई मतलब नहीं बनता है, रादर देन इससे बेटर है कि वो मर जाए, इसलिए उन्होंने अपने बेटे के फेवर में जगह छोड़ दी थी। आखिरी इंपॉर्टेंट राजा है बालवर्मन थर्ड। ठीक है, बालवर्मन थर्ड का भी कोई इतना इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन नहीं है, क्योंकि कुछ राजाओं के बारे में आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने ये सारी इंफॉर्मेशन आपको बताई है। जैसे हर्षवर्मन कोई सोर्सेज देके जाते हैं, उसी तरीके से बालवर्मन थर्ड भी इंपॉर्टेंट सोर्सेज देके जाते हैं। इनके जो सोर्सेज है उनका नाम है उलुबुरी कॉपर प्लेट, नाओगोंग ग्रांट और उत्तर बारबिल ग्रांट। तो ये तीनों सोर्सेज में जब ये अपनी डायनेस्टीज के बारे में बताते हैं, अपने राजाओं के बारे में बताते हैं, और ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज है। फिर आखिरी राजा आएंगे जिनका नाम है त्याग सिम्हा। त्याग सिम्हा की कोई वारिस नहीं था, कोई बच्चा नहीं था, इसीलिए इनको लगा कि मेरे जाने के बाद एनार्की ना हो जाए, मेरे जाने के बाद ये सब लोग आपस में लड़ने ना लग जाए, इसलिए बेटर ये है, सबके इंटरेस्ट में ये है कि मैं किसी एक जने को अगला राजा चुन के जाऊं।
It is in the interest of the kingdom, it is in the interest of everyone, in order to avoid chaos, in order to avoid lawlessness, better ये है कि मैं किसी को किंग अपॉइंट करके जाऊं। और इन्होंने फैमिली से नहीं अपने मिनिस्टर को अपॉइंट किया है। उन मिनिस्टर का नाम है ब्रह्मपाल। तो ये डायनेस्टी यहीं पे खत्म होती है और इसके बारे में यही सब कुछ आपको जानना था। ठीक है जी, अब तीसरी डायनेस्टी के बारे में बात करते हैं, दैट इज पाला डायनेस्टी। तो यहाँ पे क्योंकि राजा का कोई वारिस नहीं है, उन्होंने अपॉइंट कर दिया, तीसरी डायनेस्टी स्टार्ट हो रही है पालास। कंफ्यूज मत करिएगा, एक पाला बंगाल में भी है, इसलिए उनको बोला जाता है पालास ऑफ बंगाल और इनको बोला जाता है पालास ऑफ कमरूप। भले ही नाम सेम सेम लग रहे हो लेकिन ये दोनों अलग अलग डायनेस्टीज हैं। ठीक है जी, तो पाला ऑफ कमरूप के बारे में बात करते हैं। 200 साल के आसपास, अराउंड 200 इयर्स इन्होंने रूल किया। तो पहले राजा है ब्रह्मपाल, फिर रत्नपाल, फिर इंद्रपाल, फिर गोपाल, फिर हर्षपाल, फिर धर्मपाल, फिर जयपाल। तो too much Pala, very much Pala, बहुत सारे पालास नाम है, बस आपको फिर से वही याद रखना है। पहले राजा का नाम ब्रह्मपाल, आखिरी राजा का नाम जयपाल। अगर दोनों डायनेस्टी के बीच में मैं कंपैरिजन करना भी चाहूं, कौन सी दोनों डायनेस्टी? एक पाला ऑफ बंगाल और एक पाला ऑफ कमरूप। तो पाला ऑफ बंगाल बुद्धिज्म को फॉलो करते थे, पाला ऑफ कमरूप हिंदुज्म, हिंदुइज्म को फॉलो करते थे। ठीक है जी। पाला ऑफ बंगाल का टाइम पीरियड थोड़ा सा पहले है, वो इनसे थोड़ा पहले आ जाते। उस डायनेस्टी के पहले राजा को चुना गया था जिनका नाम गोपाल था। बड़े बुजुर्गों ने, सब लोगों ने चुना था एक इंडिविजुअल को, तब जाके गोपाल बंगाल वाली डायनेस्टी के राजा बने थे। यानी वहां पे एक तरीके से फर्स्ट किंग वाज इलेक्टेड। और वो लोग, वो हम पढ़ते हैं ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल में, आप सबने पढ़ा है ना ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल में कि हमने बात की थी पाला, प्रतिहारा और राष्ट्रकूटास के बीच में लड़ाई चल रही थी कन्नौज के बारे में। कन्नौज पे कंट्रोल करने के लिए हम पढ़ते हैं मिडिवल की स्टार्टिंग में, नहीं पढ़ा है तो हम आगे पढ़ेंगे। तो वो डायनेस्टी पाला बंगाल वाले पाला है, ये कमरूप वाले पाला है, दोनों में फर्क है।
ठीक है, किस बिलीफ को फॉलो करते हैं, किस एरिया में रूल करते हैं, क्या टाइम पीरियड है, हर एक चीज में फर्क है जी। खाली नाम सेम होने से सब कुछ सेम नहीं होता। पाला डायनेस्टी भी अपना क्लेम लेती है नरकासुर से, हर कोई नरकासुर से ही क्लेम लेगा, लीनिएज लेगा। और ये भी डायनेस्टी पुरानी डायनेस्टी से कोई रिलेटेड नहीं है, एक ही रिलेशन ये है कि आखिरी राजा के मिनिस्टर हुआ करते थे, त्याग सिम्हा के मिनिस्टर हुआ करते थे और इनको एज अ किंग अपॉइंट कर दिया गया था कि अगले होने वाले राजा आप होंगे। देखिए पाला डायनेस्टी के बाद ये पूरा इलाका फ्रेगमेंटेड हो गया, बहुत सारे छोटे-छोटे अलग-अलग प्लेयर आ गए। तो पाला डायनेस्टी के टाइम पीरियड तक ये एरिया फिर भी कंट्रोल में रहता है। उसके बाद ये एरिया अलग-अलग पोर्शन में अलग-अलग प्लेयर्स के कंट्रोल में चला जाएगा, कमरूप वाला इलाका। और इस पूरे कियोस का फायदा उठाते हुए पालास के बाद कुछ टाइम पीरियड की इनस्टेबिलिटी के बाद, कुछ टाइम पीरियड के अलग-अलग छोटे-छोटे प्लेयर्स के बाद यहाँ पे एक बड़ा प्लेयर राइज करेगा जिसका नाम था अहोम्स। तो पाला के रूल के बाद ये पूरा इलाका डिवाइड हो जाता है अहोम्स में, कसारी किंगडम में, सादिया किंगडम, बारो भुयांस में, अलग-अलग में ये डिवाइड हो जाता है। ठीक है जी। पाला के राजा भी बड़े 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 बहुत बड़े टाइटल ले रहे। जैसे पालाओ के राजाओं ने टाइटल लिया परम अद्वैत परम भाटरक महाराजा धीराज। ऐसा टाइटल गुप्तास भी कभी लिया करते थे, तो शायद वहीं से इंस्पिरेशन ली होगी। श्री वराहा, एक टाइटल श्री वराहा भी लिया है। अब वराहा कौन है? आप लोग शायद जानते होंगे विष्णु भगवान। तो विष्णु भगवान के अवतार माने गए हैं। ऐसा माना जाता है कि विष्णु भगवान हिंदुइज्म में अलग-अलग अवतार लेके आएंगे जब जब लोगों को ज्यादा प्रॉब्लम होगी, जब जब लॉलेसनेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो उसी तरीके से विष्णु जी के अवतार में ही माने जाते हैं कि लॉर्ड कृष्णा भी अवतार हैं, लॉर्ड रामा भी अवतार हैं, परशुराम जी भी अवतार हैं। उसी तरीके से एक और अवतार हुए हैं विष्णु भगवान के जिनका नाम है वराहा।
तो हिंदुइज्म में जो विष्णु भगवान को मानते हैं उनका ये मानना है कि जब जब लॉलेसनेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, जब जब लोगों में बहुत ज्यादा दुश्मनी बढ़ जाएगी, लोग सब कुछ भूल जाएंगे रिलीजन को, तब तब विष्णु भगवान आएंगे, अलग-अलग रूप में आएंगे और लोगों को सही रास्ते पे लेके जाएंगे। जैसे फ्यूचर में कल्कि भगवान के रूप में आएंगे ऐसा बोला जाता है। उसी तरीके से एक अवतार थे वराह भगवान, ठीक है जी। दशावतार में इनको तीसरे नंबर का अवतार माना गया है। तो कई लोग ये टाइटल भी लेते हैं जिसमें लिखा गया है श्री वराह, ठीक है जी। तो पाला डायनेस्टी के राजा अलग-अलग टाइटल ले रहे हैं। इज इट क्लियर और नॉट? यहां तक कोई डाउट है तो प्लीज पूछ लीजिए। मैंने बस अभी तक आपको यही बताया कि यहाँ के राजा बड़े-बड़े टाइटल लिया करते थे और इनके जाने के बाद एक पीरियड ऑफ इनस्टेबिलिटी आएगा जिसमें बहुत सारे छोटे-मोटे अलग-अलग प्लेयर्स राइज करेंगे और ये प्लेयर्स में एक बड़ा प्लेयर आगे चल के बनेगा जिसका नाम है अहोम्स। जो टाइटल लिया करते थे उसमें है परम अद्वैत, परम भट्टरक, महाराजाधिराज, या श्री वराह नाम का भी टाइटल ले लिया जाता था वराह भगवान के नाम से, या प्रगज्योतिष अधिपति यानी वो जो प्रगज्योतिष पे रूल करते हैं, एक टाइटल ऐसे भी लिया गया था। तो देखिए टाइटल में ज्यादातर इस तरीके की ही चीजें होती हैं। टाइटल में या तो किसी भगवान का नाम होगा, या टाइटल में जिस एरिया में आप रूल करते हैं उसका नाम होगा, या अपने आप को किसी जानवर से कंपेयर किया गया होगा, किसी ग्रेट वॉरियर से कंपेयर किया गया होगा। आप किस तरीके से अपने आप को ब-, बेटर बताते हैं कि मैं शेर जितना बहादुर हूं, शेर जितना ब्रेव हूं मैं, उसी तरीके से राजा भी बताया करते थे कि मैं शेर जितना बहादुर हूं या मैं भगवान के जितना बड़े या वॉरियर हूं, स्ट्रांग वॉरियर हूं। ठीक है, इज इट क्लियर और not? Is it clear और नॉट? तो टाइटल हमेशा याद रखिएगा, टाइटल के पीछे दो ही पर्पस होते हैं, अपने आप को बेटर बताना है, बड़ा बताना है, और दूसरा टाइटल कई बार इसलिए भी लिए जाते थे क्योंकि उनके अंडर में सबऑर्डिनेट राजा भी रूल किया करते थे। तो अपने आप को बताने के लिए कि मैं किंग ऑफ किंग हूं, मैं बहुत पावरफुल हूं, इसलिए ये टाइटल ले लिया करते थे। तो ब्रह्मपाल के बारे में बात करते हैं। त्याग सिम्हा मैंने बताया कि उनका कोई वारिस नहीं था, रेबेलियन के डर की वजह से उन्होंने अपने ऑफिसर ब्रह्मपाल को चुन लिया कि now you will be the king.
अब शायद इनको भी लगा होगा कि नरकासुर से अगर मैं लीनिएज लेता हूं तो मेरे लिए रूल करना आसान होगा। मेरे को एक सेंस ऑफ क्रेडिबिलिटी मिलती है जब मैं नरकासुर का नाम अपने साथ जोड़ लेता हूं। तो इन्होंने भी वही सारी चीजें कॉपी की। ऐसा माना गया कि गद्दी मिलने से पहले ये कहीं वेस्टर्न पार्ट ऑफ किंगडम में कहीं गवर्नर के रूप में काम कर रहे थे, और क्योंकि इनका एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, काफी ज्यादा एक्सपीरियंस थे, इसलिए इनको फाइनली राजा की गद्दी दी गई। और इस टाइम पीरियड में इनके कॉन्टेम्पररी पाला डायनेस्टी ही चल रही थी बंगाल में। तो बंगाल की डायनेस्टी के राजा का नाम था महीपाल और इनका नाम था ब्रह्मपाल। इस डायनेस्टी में ज्यादा राजा नहीं आएंगे, इसमें छह सात राजा ही हैं। यहां पे बोला जाता है कि सात राजाओं ने इनको सक्सीड किया है। इनके बारे में रत्नपाल ही अपने इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। रतनपाल इनको बहुत अच्छा वॉरियर बता रहे हैं और ये बताया गया रतनपाल के इंस्क्रिप्शंस में, एपिग्राफ में कि इनको महाराजा धीराज का टाइटल मिला था ब्रह्मपाल जी को। तो इस पूरी डायनेस्टी के बारे में जो इंपॉर्टेंट सोर्स है वो रतनपाल की इंस्क्रिप्शन है, जिसका नाम है बारह गांव प्लेट, जिसको मैं ऑलरेडी मेंशन कर चुका हूं। हर एक डायनेस्टी में कोई एक आधा राजा ऐसा मिल ही जाएगा जो अपने बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। तो ऐसा ही बारह गांव प्लेट में ये करवा रहे हैं, इंफॉर्मेशन अपने बारे में प्रोवाइड करवा रहे हैं और अपने बाकी फेलो राजाओं के बारे में भी। तो रतनपाल गद्दी पे बैठते और बारह गांव प्लेट इनका इंपॉर्टेंट सोर्स है। यहां से यही सवाल पूछा जाएगा कि बारह गांव प्लेट किसके साथ एसोसिएटेड है। ये ब्रह्मपाल के बेटे हैं और ऐसा माना गया कि ब्रह्मपाल ने अपने बेटे को गद्दी ट्रांसफर कर दी थी। एक टाइम पीरियड के बाद 25 साल के रेगनल ईयर के बाद ये बोला गया कि शायद उनको लगा कि अब मेरा बेटा लायक हो चुका है और गद्दी उसको मिल जानी चाहिए। रतनपाल पावरफुल राजा है, इसीलिए बड़ा टाइटल ले रहा है, जो टाइटल मैंने ऑलरेडी मेंशन किया था। टाइटल का नाम है परमेश्वरा परम भाट्रक महाराजा धीराज। ठीक है जी। और इन्होंने ब्रह्मपुत्रा के आसपास अपनी कैपिटल को बिल्ड किया और उसका नाम रखा था दुर्जिया। दुर्जिया का मतलब है वो जगह जो इम्प्रेग्नेबल हो जाए, जहां पे आप हमला नहीं कर सकते, बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग।
तो क्योंकि रतनपाल को ऐसा लगता था कि उन्होंने काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग और काफी ज्यादा ह्यूज और इम्प्रेग्नेबल कैपिटल बनाई है, इसलिए उसका नाम उन्होंने दुर्जय रखा। इनके आगे आने वाले राजा जिनका नाम जैसे गोपाल है, उनका एक सोर्स है जिसका नाम है गजतल। आपको इस पूरे पोर्शन में जो चीजें प्रॉब्लम देंगी वो सोर्सेस के नाम है, पर वो भी इतने ज्यादा नहीं है, उनको भी आप याद कर सकते हैं, उसमें भी उतनी प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं होनी चाहिए। तो गजतल प्लेट जो गो, गोपाल की है, जो कि कुछ टाइम पहले ही ऐसा माना गया कि दोबारा से उनको स्टडी किया गया है, तो उन्होंने काफी सारी इंफॉर्मेशन दी है रतनपाल के अचीवमेंट के बारे में। यहां तक कि ऐसा भी लिखा गया है कि रतनपाल ये जो पाला डायनेस्टी के यहाँ के राजा है, इन्होंने बंगाल की पाला डायनेस्टी के राजा राज्यपाल को हराया। तो एक पाला दूसरे पाला को हरा रहा है और कमरूप का पाला जिसका नाम रतनपाल है वो राज्यपाल को हरा रहा है। मैंने बोला आपको ऑलरेडी टू मच पाला हो गया है जी। फिर इंद्रपाल है और यहाँ पे अब आपको बस तीन और राजा बचे जिनके बारे में आपको बात करनी है। इंद्रपाल है, गोपाल है और फिर जयपाल आपके आएंगे। उसके बाद ये पाला डायनेस्टी वाला पोर्शन फिनिश होगा। इंद्रपाल जो गद्दी पे आते हैं, इनका ज्यादातर मन पढ़ाई में लगा रहता था। He was study, मतलब धर्म के बारे में पढ़ना, रिलीजन और बाकी सारी चीजों के बारे में पढ़ना। इन्होंने दो प्लेट इशू किए, गुवाहाटी प्लेट और गोवा कूची प्लेट, और अपनी प्लेट्स में अपने आप को टाइटल दिए। खुद की तारीफ तो कोई भी करेगा ही, राजा है, राजा भी करेंगे। इन्होंने वराहा का नाम वराहा टाइटल लिया है, वराहा एपिथेट लिया है। उसके अलावा और भी अलग-अलग टाइटल्स लिए हैं इन्होंने, और इनको ग्रामर, लॉजिक, इन सब की काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन थी। पढ़े लिखे थे, मैंने बताया पढ़ाई पे ज्यादा ध्यान था किनका, इंद्रपाल का। फिर धर्मपाल बचते हैं जी, और लास्ट में जयपाल है। धर्मपाल ने भी अपने बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दी है। इनके बारे में बस एक इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, इन्होंने अपनी कैपिटल को कमरूप नगर में शिफ्ट कर दिया था। तो दुर्जिया से कैपिटल कमरूप नगर गई है during the time period of Dharmpal. Dharmpal religion के काफी इंपॉर्टेंट पैटर्न थे, खुद भी पढ़े लिखे थे काफी ज्यादा, ठीक है जी। इनके खुद के द्वारा कंपोज की गई एक इंपॉर्टेंट क्रिएशन है जिसका नाम है पुष्पभद्र।
कलिक पुराण जो कि इंपॉर्टेंट सोर्स है, जो सारी चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है, ऐसा बोला जाता है कई स्कॉलर्स के द्वारा कि वो भी इन्हीं के पैटर्न में लिखा गया था, इनके पैट्रोनेज में लिखा गया था, यानी इनके द्वारा ही लिखवाया गया था। तो आपको देखने को मिला होगा कि राजा ज्यादातर वॉरियर ना होके स्टडी के ऊपर ज्यादा फोकस कर रहे। पुष्पभद्र हो गए, कलिक पुराण हो गया, सादुक्ति, कर्ण अमृत भी ऐसा बोला गया कि इन्होंने ही लिखवाए थे शुरुआत के वर्सेस। आखिरी राजा है जयपाल, ठीक है जी। जयपाल के बाद ऐसा माना जाता है कि गौड़ यानी बंगाल के इलाके के राजा ने ये सारे एरिया को कैप्चर कर लिया और बंगाल के राजा का नाम था रामपाल। और जब ये बन गए, गद्दी पे आ गए, तो रामपाल, रामपाल अब बंगाल से कंट्रोल कर रहे हैं और रामपाल ने अपने एक गवर्नर को अपॉइंट किया जिसका नाम है तिमगया देवा। तो बेसिकली जयपाल आखिरी राजा हैं जो इस डायनेस्टी के हैं और इनको रिप्लेस करके, इनको एलिमिनेट करके रामपाल गद्दी पे आ गए हैं जो कि पाला डायनेस्टी ऑफ बंगाल के राजा हैं। बहुत सारे पाला नाम होने की वजह से थोड़ा कंफ्यूजन होना ऑब्वियस है, सिंपल याद रखिएगा। ब्रह्मपाल पहले राजा हैं, उनके बाद उनके बेटे रतनपाल हैं जो कि माना गया कि शायद थोड़े स्ट्रांग राजा रहे होंगे। रतनपाल के बाद जो भी राजा हैं जैसे इंद्रपाल हो गए, धर्मपाल हो गए, इनका पढ़ाई लिखाई पे ज्यादा ध्यान है और इन्होंने ज्यादा इंफॉर्मेशन दी है रादर देन वॉर लड़ने की। हो सकता है थोड़े मोड़े वॉर लड़े भी हों, पर ये ज्यादा फोकस है स्टडी पे। तो इंद्रपाल, धर्मपाल और आखिरी राजा है जयपाल। क्योंकि हमको पता है पाला डायनेस्टी एंड हो रही है, तो पाला डायनेस्टी को एंड भी कौन कर रहा है? पाला डायनेस्टी ही एंड कर रही है। पाला डायनेस्टी ऑफ गौड़ यानी बंगाल के राजा रामपाल ने खत्म किया और उन्होंने, रामपाल ने खुद हर जगह तो रूल नहीं कर सकते, उन्होंने एक गवर्नर अपॉइंट किया जिनका नाम है तिमगया देवा। अब तिमगया देवा को जैसे ही मौका मिलेगा वो पाला डायनेस्टी बंगाल का कंट्रोल खत्म करेंगे और कोशिश करेंगे, लेकिन वो उतने ज्यादा सक्सेसफुल नहीं होते, उनको भी बाद में हटा दिया जाता है।
ठीक है जी। तो एक गवर्नर के बाद दूसरा गवर्नर, दूसरा गवर्नर के बाद तीसरा गवर्नर, ये सारी चीजें आती रहती हैं। और यहाँ पे भी जो पूरा कमरूप डायनेस्टी थी, पूरा कमरूप किंगडम था, वहां पे छोटे-छोटे इलाके पे अलग-अलग प्लेयर डेवलप हो जाते। तो आगे की कहानी आप देखिए इस तरीके से ये कमरूप किंगडम यहाँ पे खत्म होता है और आगे आपको देखने को मिलेगा कमाता किंगडम आएगा, भुयान किंगडम आएगा, अहोम किंगडम आएगा, कचारी किंगडम, सादिया किंगडम, अलग-अलग किंगडम आएगा। तो जो इलाका कभी पूरा इलाका कमरूप के कंट्रोल में हुआ करता था, अब आगे वाली पॉलिटी काफी ज्यादा फ्रेगमेंटेड हो जाएगी। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, अभी अब तक हमने ये वाला पोर्शन फिनिश किया है और यहां से आप एक्सपेक्ट करके चलिए मिनिमम एक से दो क्वेश्चन। अभी शायद आपको कम लग रहा होगा, लेकिन एक इस, ये भी, ये भी चीज याद रखिएगा कि पूरे northeast वाले पोर्शन में से अगर हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे टोटल, सारे क्वेश्चन अगर हंड्रेड होंगे तो northeast में से दस क्वेश्चन से ज्यादा नहीं आएंगे। दस भी बहुत ज्यादा बोल दिए गए हैं, सात आठ क्वेश्चन ही आते हैं, जिसमें से मान के चलिए कि दो क्वेश्चन इस पोर्शन में आएंगे, दो से तीन क्वेश्चन अहोम वाले पोर्शन से आते हैं और बाकी रिमेनिंग पोर्शन से दो से तीन क्वेश्चन आएंगे। तो मान के चलिए कि दो क्वेश्चन आपकी लगभग यहाँ पे प्रिपरेशन हो चुकी है। इस पूरे पोर्शन में कोई भी डाउट या कोई भी Query है तो प्लीज पूछ लीजिए। ये तीनों डायनेस्टी के बारे में याद रखिएगा, कैपिटल याद रखिएगा, कैपिटल किसने चेंज की, ये भी एक बेसिक आइडिया होना चाहिए। पाला डायनेस्टी में ही आपको दो कैपिटल देखने को मिल रही है, एक दुर्जिया और एक दूसरी कैपिटल है कमरूप नगर। दुर्जिया कैपिटल रतनपाल ने बनाई है और कमरूप नगर धर्म, तो एक रतन है और एक धर्म है, ठीक है जी। और धर्मपाल ने जो बनाया है उसका नाम है कमरूप नगर। तो इसी तरीके से आप ये इंश्योर करते चलिए कि जहां जहां से जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं वो आपको एक रफ आइडिया होना चाहिए। नॉर्मली क्वेश्चन एक्सपेक्टेड लाइन पे ही पूछे जाएंगे। अगर कोई डाउट नहीं है इस पूरे पोर्शन से तो इसको अभी हम यहीं रैप अप करते हैं। अगले सेशन में हम आगे वाले पोर्शन से स्टार्ट करेंगे। हम थोड़ा सा इन सब के बारे में आइडिया ले लेंगे। कमाता किंगडम, भुयान चीफिशियन क्या है, अहोम किंगडम तो हमारा टॉपिक है ही। अगर आप इसको यहाँ पे ध्यान से देखेंगे अहोम किंगडम काफी लंबे टाइम पीरियड तक कंटिन्यू करती रहेगी।
ये 1228 के अराउंड स्टैब्लिश होता है रूल और 1826 तक लंबा टाइम पीरियड है जो कंटिन्यू करता रहेगा। बाकी आप देखिए भुयान चिफिशियन अहोम में मर्ज हो रहे हैं, सादिया किंगडम अहोम में मर्ज हो रही है, कोच हाजो भी मर्ज हो रहा है। तो इन सब में सबसे ज्यादा पावरफुल कौन बनेगा? अहोम किंगडम बनेगा। तो चलिए रैप अप करते हैं। थैंक यू एवरीवन। पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए और डाउट पूछते रहिए। ये सारे पोर्शन के नोट अपलोड हो जाएंगे by tonight. Okay, thank you. तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, डाउट Query होने पे पूछ लेना है। सेशन को लाइक कर दीजिएगा, कोई आपका नोन हो जो ज्वाइन करना चाहता हो तो नंबर स्क्रीन पे दिया है double nine double one six seven five double three zero. In case class के बाद आपको डाउट आता है या आप रिकॉर्डेड देखते हैं, आपको पता है कहाँ पे मेरे से आपने क्वेरीज पूछनी है। जिस नंबर पे आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा double nine double one six seven five double three zero, इससे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Good night everyone, see you all in the next session.